Jio cinema back to back कुछ ना कुछ ला रहा है और इसी के साथ एक मूवी लाई है जिसका नाम है आई लव यू. ये तो यार वही मूवी थी ना जो कुछ कुछ होता है कि दमशरस में दी गई थी। खैर छोड़ो, मूवी का ये टाइटल अपनी स्टोरी से बिल्कुल भी मैच नहीं करता है। ध्यान से रिव्यू सुनना और इसके बाद डिसाइड करना कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं। चलो तो सबसे पहले आता है Satya पर, जो कि यहाँ पर है Rakul preet singh और वो अभी स्विमिंग पूल में है। उसके बाद आती है बेसिक सी स्टोरी जहाँ पर एक कॉर्पोरेट वुमन इंडिपेंडेंट है, स्ट्रांग है और इंसानियत वाली है। पाँच मिनट ही होते हैं मूवी को शुरू हुए और उसके बाद हम लोगों को बताता है कि उसका बॉयफ्रेंड Satya को प्रपोज कर देता है। फिर क्या, एज यूजुअल उसने हर बॉलीवुड मूवी की तरह हाँ कर दी। बाय द वे उसका नाम आका बाय द वे बॉयफ्रेंड का नाम आकाश है और वो दोनों एक ट्रिप प्लान कर रहे हैं ताकि वो एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सके। अरे एक मिनट, Satya का एक दोस्त भी है जिसको मैं भूल गया और उसका नाम है आरो। एक्वागार्ड रखते तो भी चल जाता, सॉरी बहुत गंदा जोक था। Satya और आरो बहुत अच्छे दोस्त है और आरो उसी के ऑफिस में एक टेक डिपार्टमेंट में काम करता है। अब Satya जब ट्रिप के लिए निकल रही होती है तब उसका कांटेक्ट ना ही Vishal से हो पाता है ना ही उसके ड्राइवर से। Satya अपने ऑफिस में ही रहती है क्योंकि उसको ट्रिप पे जाना होता है और रात को दस बजे तक वो ऑफिस में अकेली रहती है। अब उसके पास कांटेक्ट करने के लिए कोई नहीं होता है और इस वजह से वो आरो को कॉल लगाती है। आरो ऑफिस में आ जाता है लेकिन यहीं से ट्विस्ट शुरू होता है। वो दोनों को एक लाश मिलती है Satya की गाड़ी की डिक्की में से और उसके बाद ये रात Satya और आरो के लिए लंबी हो जाती है। आप लोगों को डर और एक हसीना थी मूवी याद है? बस I love you movie भी ऐसी ही है लेकिन एक अपडेट के साथ, और वो अपडेट है टेक्नोलॉजी। हालांकि इसकी स्टोरी आपको याद रहे या ना रहे लेकिन इसके कैरेक्टर ज़रूर याद रहेंगे। Rakul preet singh की यहाँ पर एक्टिंग एकदम कमाल की है और साथ ही साथ Pawail Gulati की एक्टिंग भी एकदम दमदार है। ये मूवी प्रिडिक्टेबल है लेकिन यहाँ पर ट्विस्ट और टर्न्स बहुत ज़्यादा है। शुरू से लेकर एंड तक की स्टोरी आप लोग पहले के पंद्रह मिनट में ही पूरी गैस कर दोगे, लेकिन कैसे ट्विस्ट आता है कैसे टर्न्स आता है इसके लिए ये मूवी बेस्ट है। ये मूवी सिर्फ डेढ़ घंटे की है यार, इतनी लंबी भी नहीं है, इसलिए ये वीकेंड के लिए एकदम बेस्ट है। ओवरऑल ये मूवी को मैं पाँच में से साढ़े तीन स्टार देना चाहूँगा। तो चलो यार, यही था मेरा आज का review I love you movie के ऊपर, जो कि jio cinema पर है बिल्कुल फ्री में। तो क्या आप लोग ये मूवी देखोगे या नहीं, ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।